पांचाचाचार रुपए लेके आपने ट्रेडिंग स्टार्ट किया है और हमारे इस ट्रेडिंग जन्नी पर कौन से दिन मेरे को प्रॉफिट होता है और कौन से दिन मेरे को लॉस होता है कितने का प्रॉफिट होता है कितने का लॉस होता है पसंदारा देना आप लोग चाहो तो सस्क्राइब कर सकते हूँ यह तोडली अपका परसेनल चोज है नेहीं चाहो तो नहीं भी कर सकते हूँ तो आज है दोस्तो 26 जुलाइड आज मैं जब स्टार्ट किया तब मेरा केपटिल था 2891 लास्ट दे मेरे को कुछ प्राफित हुआ जिनको नहीं पता है वो जानलीजीये, आज से हुआ, मतलब में भी आज से हुआ, क्योंकि मैंने आज नोटिस किया, तो आज देखा कि प्रीमिय को प्राइस सेम था, मतलब दूसरे दिन जाए सेम था, बड़ मैंने जब चेक किया लेने गया, तब देखे कि पैसा कम लग रहा कि आसी ने फिर देखे कि लॉट साइज कम हो गया 15 का लॉट साइज हो गया तो इसी वज़े से जो है अगर कैपिटिल कम है देन आप लोग अभी निप्टी बैंक में भी जो है कर सकते हो ट्रेड बगेरा तो आज देखो मैंने दो ट्रेड लिया और जैसा कि आप सभी को पता है जो लोग पुराने भी और सो जो लोग नए देख रहा हूं लोग को नहीं पता होगा तो चलिए मैं आप लोगों करता हूं वैसे एक चीज़ बता दू मेरा कैपिटिल अर्मुस्ट होने वाला है बट अभी मैं होप पे हूँ कि मैं कुछ कर लूँगा इस कैपिटिल से म एक दम बनाया वजहां मुझे यह चीज़ पता था ऑट फिर भी मैंने थोड़ी किए मार्केट नौमल क्या होता है ऐसे वान्मुमे जाने के बाद थोड़ाओ सा low selling होता है फिर market boom होता है फिर से उपने जाता है ये चीज होता है बट आज मैंने एक गलती किया कि पहला trade वैसे गलती तो नहीं है मुझे इस जागे पर पता था मैं लाउस्ट वाला candle अगर आप लोग देखोगे ये लाउस्ट वाला candle का low था तो मुझे लगा कि इसका लोग जैसी break करेगा तो मैं इधर अपना entry बनाऊंगो तो market हो सकता है कि नीचे fall हो जाए क्योंकि market में मुझे कईने कईन लग रहा था कि market uptrend तो था लेकिन उपर जाने का सकती नहीं था market के पस market नीचे जाने वाला है यह चीज मुझे लग रहा था तो इधर मैंने बनाया entry इस candle के जैसे ही इसके high को cross किया वैसे ही मैंने इधर entry बनाया और entry बनाने के बाद तुरंद market जो है नीचे गया नीचे थोड़ सा नीचे गया और नीचे जाने के बाद market जो है reverse हो गया यह एक trap था वह मैं explain करता हूँ but इस trade में हम पूरा trap हो गया था market से इधर मुझे wait करना चाहिए था मुझे पता था यह trade थोड़ से risk किया बट फिर भी मैंने entry किया था बट जैसे इसमें loss हुआ इसमें loss होने के बाद जैसे कि यह आप लोग देख सकते हुआ कि यह EMA के नीचे चल ला है तो मैंने थोड़ा से 2-3 candle लोट किया यह EMA के ऊपर गया तो सेम टाइम पर मैं bank nipty भी देख रहा था तो bank nipty भी अपने resistance पे था bank nipty इस जगे पे था एक दम सेम टाइम का candle अगर बताओ तो यह 1150 का candle है इदर nipty में भी आप लोग देख सकते हो यह है आप लोग का 1150 का candle यह 1150 का candle यह EMA के ऊपर तो मैंने सूचे चलो एक trade bank nipty पे लेते है bank nipty हाला कि अपना resistance को बहुत अच्छे तरीके से respect कर रहा था पिछले दिन भी same resistance से देखिए same जगह से last time भी fall हुआ इदर देखिए fall यहां से fall यहां से fall यहां से fall यहां से fall इदर उपर तोड़ने का कोशिस किया लेकिन वो भी नहीं हो पाया यहां से भी fall तो मुझे लगा था कि अब market इसको हो सकता है break करते वो ऐसे लगा ही था बट यह trap भी हो सकता है यह भी मुझे पता था तो पूरा risky trade था तो इसी तरीके से मैंने जो trade पे entry किया इस candle पे अपना entry जो है मैंने बनाया put side का put side का बनाया और मेरा SL जो था यहां पे था इस के इस line के उपर यहां पे SL था कि यह हीट हो जाएगा यह मतलब मेरा दूसरा SL हीट हो गया तो आज मेरा देखो nifty में मैंने premium के उपर 2 रूपे का SL लगाया था और bank nifty में मैंने 10 रूपे का मतलब इधर गया मेरा 1500 रूपे 150 रूपीज गया और उधर गया 100 रूपे और brokerage 50-50-100 मतलब 350 रूपीज का मैंने आज total loss किया दोनों ट्रेड लिया दोनों ट्रेड रिसकी था दोनों जगा पे मैं मुझे market ने जो है trap कर दिया इस बाला तो थोड़ा ज्यादा ही trap हुआ वो बाला तो फिर भी एकदम मतलब यह कुछ उससे भी ज्यादा रिसकी था क्योंकि मैं एकदम ऊपर पे ट्रेड ले रहा हूँ बिना किसी confirmation के तो यह कभी भी जो है मेरा SL खा सकता था यह मुझे पता था तो मैंने दो ट्रेड लिया एंड इसके बाद रुग गया इसके बाद कोई तीसरा ट्रेड ने लिया क्योंकि मेरा अपना जो डेली लॉस का टार्गेट रहता है वो जो है हिट हो गया था तो आप लोग बताना आप लोग का आज का मार्केट कैसा क्या गया मुझे नहीं लगता कि आज बहुत खास कुछ लोगों ने कमाया मला बहुत ज्यादा कुछ लोगों ने कमाया होगा सबका ये साइडवेस थोड़ा से साइडवेस बैंग निप्टी तो फुली साइडवेस था ये इसी चैनल के अंदर मूब करते रहा गया ये नीचे लाइन और उपर लाइन दोनों चैनल के अंदर जो है मूब करते रहा गया हो सकता है कि आप लोग का भी आज एसल हिट हुआ होगा बहुत सारे लोग का मुझे नहीं पता मैं अपने अंदर से बता रहा हो तो आप लोग जो है नीचे कमेंट करके बताना और ये भी हो आपको लगता है कि मेरा किसी सोच में डरी में मेरा में शुच भी कमेंड करो को Daarहाओ मेरा आज का टोटलiste का स्क्रिन सोट है एंड वीडियो को एंड करने से पहले एक और चीज जो लोग की इंस्टाग्राम चलाते हो डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टा की भी लिंक है जाके मुझे चाहो तो फॉलो भी कर सकते हो ओके इसकल मिलता हो एक निव वीडियो के साथ तब लग लिए टाडा और वाई